नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री Hemant सोरेन परिवार संग केरल दौरे पर बिताएंगे छुट्टियां। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन केरल दौरे पर हैं। वह विशेष विमान से केरल की राजधानी त्रिवेंद्रम गए हुए हैं। उनके साथ उनकी पत्नी, बच्चे और परिवार के अन्य सदस्य भी शामिल हैं। दरअसल मुख्यमंत्री Hemant सोरेन साल में एक बार अपने परिवार के लिए वक्त जरूर निकालते हैं। तमाम व्यवस्थाओं के बीच भी वह निकाल कर देश के किसी न किसी राज्य में घूमने जरूर जाते हैं। बता दें कि पिछले साल भी मुख्यमंत्री Hemant सोरेन राजस्थान गए हुए थे। वहां उन्होंने चित्तौड़गढ़ के किले की खूब तारीफ की थी। इस बार केरल के दौरे पर हैं। उनके साथ उनकी पत्नी कल्पना सोरेन, पुत्र विश्वजीत सोरेन, नितिन सोरेन, अजय कुमार, सरला मुर्मू, ललिता कच्छप और प्रिय रंजन सिंह गए हुए हैं। यह उनका पर्सनल टूर है। केरल में वह कहां कहां जाने वाले हैं, इसकी जानकारी साझा नहीं की गई है। दरअसल जनवरी का महीना केरल घूमने के लिए सबसे मुफीद माना जाता है। यहाँ कई खूबसूरत समुद्र तट हैं। इसके अलावा कन्याकुमारी स्थित विवेकानंद रॉक मेमोरियल पर्यटकों को आकर्षित करता है। यहाँ मसालों के बागान भी हैं। Jharkhand में कड़ी धूप से दिन में अब गर्मी का एहसास हो रहा है। दिन का अधिकतम तापमान तेजी से बढ़ रहा है, जबकि सुबह का तापमान सामान्य से नीचे है। मेदिनीनगर, Ranchi, जमशेदपुर समेत राज्य के अन्य जिलों में अधिकतम तापमान तीन से पाँच डिग्री ऊपर आ गया है। इससे दिन के दौरान धूप में पसीने छूट रहे हैं। गुरुवार को मेदिनीनगर का तापमान सबसे अधिक तीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस रहा। यह सामान्य से छः डिग्री ऊपर है। यहाँ पिछले दस दिनों के दौरान अधिकतम तापमान तेरह डिग्री ऊपर चढ़ गया है। इससे दिन में कड़ी धूप में बाहर निकले लोगों को गर्मी का एहसास भी हो रहा है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में अगले दो दिन भी स्थिति में बदलाव की संभावना कम है। Jharkhand में कक्षा एक से सात तक की परीक्षा 18 से 20 जनवरी को। राज्य के सरकारी सहायता प्राप्त और अल्पसंख्यक स्कूलों में कक्षा एक से सात तक के लिए होने वाली अर्धवार्षिक परीक्षा की तारीख में बार बार बदलाव किया जा रहा है। अब यह परीक्षा 18 से 20 जनवरी के बीच होगी। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने गुरुवार को आदेश जारी कर इस बारे में जानकारी दी है। बता दें, पहले यह परीक्षा 16 जनवरी से 18 जनवरी तक आयोजित होने वाली थी। परिषद के अनुसार विभिन्न स्रोतों से मिले आवेदन के आलोक में अब यह परीक्षा 18 जनवरी से आयोजित करने का निर्णय लिया गया है। संशोधित कार्यक्रम के अनुसार अर्धवार्षिक परीक्षा के बाद मूल्यांकन का काम संकुल स्तर पर 20 से 25 जनवरी तक पूरा कराया जाएगा। विद्यालयों में परीक्षा के रिजल्ट का प्रकाशन 31 जनवरी को किया जाएगा। Jharkhand के टोटो में दूसरे दिन कोबरा के तीन जवान घायल। कोल्हान वन क्षेत्र के टोटो थाना क्षेत्र के तुम्बाहाका गांव के जंगल के पास माकपा माओवादियों के द्वारा दूसरे दिन भी आईडी ब्लास्ट किया गया। इसमें कोबरा 209 बटालियन के तीन जवान घायल हो गए। घटना गुरुवार करीब दो बजे की है। घायल जवानों में सौरभ कुमार, संतोष एवं अमरेश सिंह शामिल हैं। इन्हें बेहतर इलाज के लिए एयरलिफ्ट कर Ranchi भेजा गया है। एसपी आशुतोष शेखर ने बताया है कि तीनों जख्मी जवान सुरक्षित हैं।
एसपी आशुतोष शेखर ने बताया है कि घटना के बाद तीनों घायल जवानों को एयरलिफ्ट कर Ranchi के मेडिका अस्पताल ले जाया गया, जहां उनका इलाज चल रहा है। जानकारी के अनुसार जिला पुलिस को नक्सलियों के बड़ी संख्या में उपस्थित होकर किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की जानकारी मिली थी। पुलिस अधीक्षक ने 11 जनवरी से ही कोबरा 209 व 203 बटालियन, Jharkhand जगुआर व सीआरपीएफ 60, एक सौ चौहत्तर व एक सौ संतानवे बटालियन की टीमों का एक संयुक्त टीम गठित की गई थी। नियोजन नीति पर हाई लेवल मीटिंग। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार प्रदेश के युवाओं को रोजगार देने के लिए नियोजन नीति में बदलाव कर सकती है। सरकारी नौकरी के लिए Jharkhand के किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं और बारहवीं की परीक्षा पास करने की बाध्यता को खत्म किया जा सकता है। मुख्य सचिव व अन्य अधिकारियों की हाई लेवल मीटिंग में स्थानीय नीति तय करने के मुद्दे पर मंथन हुआ। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को स्थानीय लोगों को नौकरी में प्राथमिकता देने के लिए नीति बनाने को कहा है। इसमें पिछले दिनों हाई कोर्ट से निरस्त हुई नियोजन नीति का भी ख्याल रखने को कहा गया। बुधवार को सीएस व अन्य अधिकारियों ने हाई कोर्ट के निर्णय के आलोक में क्या रास्ता हो सकता है उस पर विचार किया है। कमेटी ने हाई कोर्ट के आदेश के आलोक में सुप्रीम कोर्ट में जाने पर क्या क्या रास्ता हो सकता है उस पर भी विचार किया है। Ranchi में पुलिस नक्सली मुठभेड़। Jharkhand के Ranchi जिले के बुढ़मू प्रखंड में पुलिस नक्सली मुठभेड़ हुई। इसमें पुलिस को कामयाबी मिली है। पुलिस को देखते ही नक्सली संगठन टीपीसी के सदस्य फायरिंग करने लगे। पुलिस ने भी जवाबी फायरिंग की है। पुलिस को भारी पड़ता देख नक्सली भाग निकले हैं। पुलिस ने इंसास राइफल व सत्ताईस गोलियां बरामद की है। Ranchi के बुढ़मू थाना प्रभारी कमलेश राय ने जानकारी दी है कि चैनगड़ा गांव के डहू टोला के सदबाही टाण के पास नक्सली संगठन टीपीसी के उग्रवादी शराब पी रहे थे। पुलिस को इसकी सूचना मिली। कार्रवाई के दौरान नक्सली से मुठभेड़ भी हो गई। जैक ने मैट्रिक इंटर में विषय बदलाव का दिया अवसर। जैक की मैट्रिक इंटर परीक्षा 2023 के परीक्षार्थियों को अपने विषय में बदलाव का अवसर दिया गया है। जैक द्वारा पत्र में कहा गया है कि मैट्रिक परीक्षार्थी 12 जनवरी से 23 जनवरी तक व इंटर के परीक्षार्थी 13 जनवरी से 24 जनवरी तक आवेदन दे सकते हैं। आवेदन ऑनलाइन वेबसाइट jac dot Jharkhand dot G O V dot in के माध्यम से जमा लिया जाएगा। बता दें, परीक्षार्थी अपने जमा परीक्षा फॉर्म को ऑनलाइन देख भी सकते हैं। विषय के साथ साथ विद्यार्थी अपने द्वारा दी गई अन्य जानकारी में भी आवश्यकता अनुरूप संशोधन कर सकते हैं। विद्यार्थी द्वारा संशोधन के लिए दिया गया आवेदन विद्यालय के पास अग्रसारित होगा। सरायकेला खरसावां में मजदूरों को लेकर जा रही गाड़ी टकराने से सात लोगों की मौत, आठ घायल। Jharkhand के सरायकेला खरसावां में गुरुवार सुबह भीषण सड़क दुर्घटना हो गई। इस हादसे में सात लोग मारे गए हैं, जबकि आठ लोग गंभीर रूप से घायल हैं। कुल घायलों की संख्या करीब एक दर्जन बताई जा रही है। कहा जा रहा है कि मृतकों की संख्या में इजाफा भी हो सकता है। घटना सरायकेला खरसावां की है। घटना के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक सरायकेला खरसावां में राजनगर चाईबासा मुख्य मार्ग पर अनियंत्रित पिकअप वैन दुर्घटनाग्रस्त हो गया।
सुबह काफी कोहरा था। करीब 20 मजदूरों को लेकर पिकअप वैन कार्यस्थल की ओर जा रहा था। राजनगर चाईबासा मुख्य मार्ग पर पिकअप वैन पलट गया। हादसा इतना भीषण था कि मृतकों के शव इधर के उधर बिखर पड़े थे। Jharkhand के एक सौ सैंतीस पारा शिक्षक नौकरी से बर्खास्त। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में एक सौ सैंतीस पारा शिक्षकों की सेवा समाप्त कर दी गई है। ये शिक्षक सरकार के सामने अपना शैक्षणिक प्रमाण पत्र नहीं पेश कर सके। सरकार ने राज्य के सभी बासठ हज़ार तीन सौ अठारह पारा शिक्षकों के प्रमाण पत्र की जांच की प्रक्रिया कुछ महीने पहले ही शुरू की थी। इन्हें इकतीस दिसंबर 2022 तक हर हाल में प्रमाण पत्र जांच के लिए जमा करने को कहा गया था। इनमें से 106 शिक्षक अपना शैक्षणिक प्रमाण पत्र नहीं दे पाए, जबकि छत्तीस ने प्रमाण पत्र जमा करने के बदले स्वतः इस्तीफा दे दिया। आधिकारिक सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार अब तक कुल तिरपन हज़ार इक्यावन पारा शिक्षकों के प्रमाण पत्र जांचे जा चुके हैं। इनमें से तीन सौ पंचानवे ऐसे हैं जिनके प्रमाण पत्र के फर्जी होने का भी संदेह है। देश में बढ़े कोरोना के मामले। देश में कोरोना के मामले में बढ़ोतरी हुई है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि बीते 24 घंटा में कोरोना के एक सौ इकहत्तर मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा सक्रिय मामलों में भी इजाफा हुआ है। एक्टिव केस बढ़कर दो हज़ार तीन सौ बयालीस हो गए हैं। मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार 24 घंटे के दौरान 23 सक्रिय मरीज बढ़े हैं। मंत्रालय ने बताया है कि कोरोना से अब तक कुल चार करोड़ छियालीस लाख अस्सी हज़ार तीन सौ छियासी लोग संक्रमित हो चुके। महामारी से पाँच लाख तीस हज़ार सात सौ बाईस लोगों की जान भी जा चुकी है। कुल चार करोड़ इकतालीस लाख सैंतालीस हज़ार तीन सौ बाईस लोग इसमें से ठीक हो चुके हैं। बता दें, देश में डेली पॉजिटिविटी दर अभी जीरो पॉइंट जीरो नौ फीसदी है, जबकि वीकली पॉजिटिविटी दर जीरो पॉइंट एक एक फीसदी हो गई है। एक्टिव केस कुल मामलों का जीरो पॉइंट जीरो एक फीसदी है। वहीं रिकवरी दर अब अंठानवे पॉइंट आठ जीरो फीसदी हो गई है। उत्कृष्ट विद्यालयों में नियुक्त किए जाएंगे 2000 शिक्षक। Jharkhand के उत्कृष्ट विद्यालयों में संविदा पर करीब 2000 शिक्षकों की नियुक्ति होगी। जिला स्तर के 80 स्कूल ऑफ एक्सीलेंस और प्रखंड स्तर के 325 आदर्श विद्यालयों के खाली पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति होगी। औसतन हर स्कूल में चार से पाँच अल्पकालीन स्नातक प्रशिक्षित और स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक बहाल किए जाएंगे। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने संविदा पर शिक्षकों की नियुक्ति के लिए सभी जिलों को निर्देश दे दिया है। जिला स्तर पर अल्पकालीन स्नातक प्रशिक्षित और स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इनका चयन इंटरव्यू और बच्चों को पढ़ाने के कौशल के आधार पर किया जाएगा। लातेहार के बुढ़ा पहाड़ के लाटू जंगल से सात आईडी बरामद। लातेहार जिले के बारेसाढ़ थाना अंतर्गत नक्सल प्रभावित बुढ़ा पहाड़ से सटे टोंगरी जंगल में नक्सली अभियान के दौरान सुरक्षा बलों ने माओवादियों द्वारा लगाए गए सात लैंड माइंस को पुलिस ने बरामद किया है। इसे बम निरोधक दस्ते से निष्क्रिय करा दिया गया है। बुढ़ा पहाड़ में जिला पुलिस और सीआरपीएफ 112 बटालियन ने संयुक्त रूप से नक्सल विरोधी अभियान चलाया था। इस दौरान पुलिस को सफलता मिली है। बता दें, Jharkhand की लातेहार पुलिस को गुरुवार को बड़ी सफलता हाथ लगी है।
शिक्षकों को नहीं काटना पड़ेगा कार्यालयों का चक्कर। शिक्षकों और शिक्षा से जुड़े कर्मचारियों को अब लाभों एवं कार्यों के लिए डीईओ, डीएससी आदि के कार्यालयों के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। उनके मामलों का निपटारा अब समय पर किया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त निदेशक, जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला शिक्षा अधीक्षक एवं अन्य क्षेत्रीय कार्यालयों में निष्पादित किए जाने वाले कार्यों की समय सीमा निर्धारित कर दी है। विभाग ने गुरुवार को इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। जारी अधिसूचना में पेंशन, सेवानिवृत्ति लाभ आदि के भुगतान के संबंध में कहा गया है कि शिक्षकों एवं कर्मियों की सेवानिवृत्ति के बाद पंद्रह दिनों के बाद भुगतान स्वीकृति और भुगतान का कार्य सुनिश्चित किया जाएगा। आवेदन में त्रुटि होने पर तीन दिनों के भीतर संबंधित शिक्षक या कर्मी को सूचित कर समय पर इसका लाभ सुनिश्चित किया जाएगा। Jharkhand सरकार कराने जा रही बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा। राज्य सरकार चार साल बाद बीपीएल बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा कराएगी। पर्यटन, कला, संस्कृति एवं खेलकूद विभाग ने मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत इस साल फरवरी में बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा कराने का निर्णय लिया है। इसे लेकर बीपीएल बुजुर्गों से आवेदन मांगने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें, राज्य सरकार ने इस साल हिंदू धर्मावलंबी बुजुर्गों को द्वारका एवं सोमनाथ की तीर्थ यात्रा कराने का निर्णय लिया है। इसी तरह मुस्लिम धर्मावलंबियों को अजमेर शरीफ, आगरा व फतेहपुर सीकरी के पवित्र स्थलों की यात्रा कराएगी। सरकार तीर्थ स्थलों की यात्रा ट्रेन के जरिए कराएगी। इस योजना का लाभ लेने के लिए साठ साल से अधिक आयु के नागरिकों को 25 जनवरी तक अपने अपने जिले के उपायुक्त कार्यालय में आवेदन जमा करने को कहा गया है। झरिया के अग्नि प्रभावित क्षेत्रों से हटाए जाएंगे साठ हजार परिवार। झरिया कोलफील्ड इलाके के अग्नि प्रभावित एवं भूधंसन वाले बेहद खतरनाक इलाकों में रह रहे लगभग साठ हजार लोगों को हटाकर आगामी तीन महीना के भीतर सुरक्षित जगह पर शिफ्ट किया जाएगा। केंद्रीय कोयला सचिव अमृत लाल मीणा और Jharkhand के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने इस इलाके में कोयले का खनन करने वाली company Bharat coking coal limited और जिला प्रशासन के अफसरों को तीन महीने के टाइम फ्रेम के अंदर यह टास्क पूरा करने का निर्देश दिया। झरिया कोयलांचल में सत्तर ऐसी साइट चिन्हित की गई है जहां जमीन के भीतर मौजूद कोयले में लगी आग बेहद खतरनाक रूप से ले चुकी है और आए दिन जमीन धंसने के हादसे हो रहे हैं। कैश कांड मामले में शुक्रवार को ईडी ऑफिस पहुंचेंगे इरफान। कैश कांड में फंसे कांग्रेस के निलंबित विधायक इरफान अंसारी के शुक्रवार को ईडी के सामने पेशी होगी। ईडी ने उन्हें 13 जनवरी को पेश होने के लिए समन दिया था। बता दें, Jharkhand सरकार गिराने की साजिश से जुड़े कैश कांड में कांग्रेस से निलंबित विधायक इरफान अंसारी से ईडी शुक्रवार को पूछताछ करेगी। शुक्रवार को दिन के ग्यारह बजे ईडी के जोनल कार्यालय में इरफान अंसारी को ईडी के सवालों का सामना करना होगा।
युवाओं का भविष्य बर्बाद कर रही है Hemant सरकार, सुदेश महतो। स्वामी विवेकानंद की जयंती के मौके पर पूरे देश ने युवा दिवस मनाया है। इसी को लेकर राजधानी Ranchi में विभिन्न राजनीतिक पार्टियों और सामाजिक संगठनों के द्वारा युवाओं को प्रोत्साहित और उनकी समस्याओं को उजागर करने के लिए कार्यक्रम का आयोजन किया गया। युवाओं की समस्या को लेकर Jharkhand में आजसू पार्टी ने भी राजधानी के अरगोड़ा मैदान से मोराबादी मैदान तक युवाओं के साथ एक रैली निकाली। रैली निकालने से पहले आजसू प्रमुख सुदेश महतो ने अरगोड़ा मैदान में युवाओं को संबोधित किया। उन्होंने कहा है कि आज हमारा Jharkhand देश में पिछले पायदान पर है और यहाँ के युवा नौकरी के लिए दर दर भटक रहे हैं, लेकिन सरकार के कान में जू तक नहीं रेंग रही। सुदेश महतो ने युवाओं को संबोधित करते हुए कहा है कि Jharkhand राज्य आज लेबर सप्लाई राज्य के रूप में जाना जाता है। दिल्ली, मुंबई जैसे बड़े शहरों में रहने वाले बड़े बड़े सेठ के घर में Jharkhand की बेटियां और युवा नौकर का काम कर रहे हैं, जो कि हमारे राज्य के लिए चिंताजनक है। Jharkhand में उद्योग लगाना होगा मुश्किल। Jharkhand में उद्योग को बढ़ावा देने के लिए नई औद्योगिक नीति बनी है। नीति बनाने वालों ने यह मान लिया है कि अब राज्य में उद्योग बढ़ेंगे और निश्चित हो गए हैं। केवल नीति नहीं, अच्छी नीयत भी चाहिए, तभी राज्य में औद्योगिक विकास हो पाएगा। यह आईना दिखाया है उद्योग विभाग की बैठक में व्यवसायियों ने। बता दें, Jharkhand में उद्योग को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार ने भले ही नई औद्योगिक नीति लगाकर व्यावसायिक माहौल देने की कोशिश की गई, मगर इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी और समुचित औद्योगिक माहौल नहीं होने की वजह से व्यवसायियों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। व्यवसाय जगत से जुड़े लोगों की कठिनाइयों का समाधान करने के उद्देश्य से गुरुवार को चैम्बर भवन में उद्योग विभाग की बैठक हुई, जिसमें व्यवसायियों ने सरकारी सिस्टम की खामियों को उजागर किया है। धन्यवाद।